Hello friends, welcome to my channel Ayurveda the base of life. मैं डॉक्टर अंजलि स्वागत करती हूँ आप सबका। कोलेस्ट्रॉल का मतलब दिल की मुसीबत, लेकिन क्या आप जानते हैं कि कोलेस्ट्रॉल आपके हार्ट के लिए अच्छा भी है? जी हाँ, HDL यानी गुड कोलेस्ट्रॉल ये दिल के लिए फ़ायदेमंद है। यह रक्त के अतिरिक्त वसा को हटाता है और धमनियों को साफ रखने में मदद करता है और दिल को बीमारियों से बचाता है। गुड कोलेस्ट्रॉल यानी HDL को हम कुछ तरीकों से बढ़ा सकते हैं। क्या है वो? उसके पहले हम हमारे channel Ayurveda the base of life को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बेल आइकॉन प्रेस कर लीजिए, नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जिससे तुरंत पहुंच सके। गुड कोलेस्ट्रॉल बढ़ाने के सबसे अच्छे तरीकों में एक है नियमित व्यायाम करना या एक्सरसाइज और वॉक करना। नियमित व्यायाम करने से खासकर रनिंग, वॉकिंग, डांसिंग, स्विमिंग जैसी एक्सरसाइज HDL के लेवल को बढ़ाने में मददगार है। इसके साथ ही हम खाने के द्वारा भी इसकी मात्रा को बढ़ा सकते हैं। किन चीज़ों के द्वारा? ओट्स। ओट्स बीटा ग्लूटेन से भरपूर होने के कारण बैड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ने से रोकने में बहुत मददगार है। इस तरह यह LDL को कम करता है, उसे बॉडी से बाहर निकालने में भी मदद करता है और गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है। बीन्स, दालें और फलियां। घुलनशील फाइबर से भरपूर बीन्स शरीर को कोलेस्ट्रॉल सोखने से रोकती है और HDL cholesterol के मॉलिक्यूल्स को बांधकर ये शरीर से बाहर निकालते हैं और दिल की सेहत के लिए बहुत अच्छे होते हैं। संतरे, ये बेहद रसीला ताजगी देने वाला फल ट्राइग्लिसराइड और बैड कोलेस्ट्रॉल दोनों को कम करता है, धमनियों में इन्हें जमने से रोकता है और HDL के लचीलेपन को बढ़ाता है। आपको हफ्ते में कम से कम चार दिन संतरा जरूर खाना चाहिए। सोयाबीन, यह भी HDL cholesterol को बढ़ाने में फ़ायदेमंद है। अखरोट, बादाम। अखरोट और बादाम जैसे नट्स न्यूट्रिएंट और ओमेगा थ्री फैटी एसिड से भरपूर होने के कारण HDL के लेवल को बढ़ाते हैं। An apple a day keeps the doctor away. यह ऐसे ही नहीं बल्कि इसके गुणों के कारण ही कहा गया है। यह फल कोलेस्ट्रॉल को कम करने वाले न्यूट्रिएंट से भरपूर है। साथ ही इसके छिलके में पाया जाने वाला पैक्टिन पॉलीफेनोल HDL को बढ़ाते हैं। अलसी। अलसी के बीज छोटे-छोटे देखने में हैं, लेकिन इसके फायदे बहुत सारे हैं। अलसी के बीज में भी ओमेगा थ्री फैटी एसिड भरपूर मात्रा में होता है। ये छोटे और असरकारक बीज HDL को बढ़ाने के साथ-साथ बैड कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में मदद करते हैं। जैतून का तेल, ऑलिव ऑयल में मोनोसैचुरेटेड फैट है, खासकर ओलिक एसिड जो HDL के लेवल को बढ़ाता है। साथ ही इसमें बड़ी मात्रा में विटामिन ई और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो दिल की सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद। एवोकैडो यह मोनोसैचुरेटेड फैट, फाइबर और पोटेशियम से भरपूर है। हाई लेवल में मोनोसैचुरेटेड फैट HDL level को बढ़ाता है, साथ ही बैड कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड्स को कम करता है। तो दिल को सेहतमंद रखने के लिए आप इन चीज़ों को अपने आहार में ज़रूर शामिल करें। साथ ही लाइफस्टाइल में बदलाव भी ज़रूरी है। व्यायाम के लिए वक्त निकालना ज़रूरी है। धूम्रपान छोड़िए, ये बैड कोलेस्ट्रॉल लेवल को तेज़ी से बढ़ाता है। बढ़ते वजन को कंट्रोल करके कम करना भी ज़रूरी है। भारी खान पान से बचिए जा जिससे आपका दिल तंदुरुस्त रहे और HDL level यानी गुड कोलेस्ट्रॉल बढ़ता रहे। ये जानकारी ज़रूरी आपके दिल की सेहत को फ़ायदा पहुंचाएगी। तो अब वीडियो में लाइक तो बनता ही है और ऐसी जानकारियाँ पाते रहने के लिए हमारे channel Ayurveda the base of life को सब्सक्राइब करना भी ज़रूरी है। साथ ही रिक्वेस्ट है कि इसे दूसरों के दिलों को सेहतमंद रखने के लिए शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।